हालो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो मैं चानल कुकिंग अफेर्स आज के इस एपिसोड में हम एक बर फिर से साउथ इंडियन रेसिपी आपके लिए लेकर आए हैं तो मैं कुछ न कुछ बनाती रहती हूं आज मैंने आपके लिए यहां पर इंस्टेंट उत्पम की तियारी कर रखी है तो देखिए इसे बनाने के लिए हमें किन-किन चीजों की जरुरत पड़ेगी यह है सूजी यह लगबग अदर किलो सूजी है दही काड़ा दही है लगबग एक कटोरी यह आप मेजर मेंन के चाहते हैं तो लगबग 100 ग्राम दही जरुरत के अनुसार पानी यह है इनो फूट सॉल्ट लगबग एक पाउच इंस्टेंट है इसलिए इनो की जरुरत पड़ेगी यह है लालमिच पाउडर और नमक यह अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं और यहाँ पे में प्याज और काप्सिकम शिम्लाइट मिर्च इसे मैंने बारी काट रखा है आप अमी पसंद की सब्सक्राइब यूज कर सकते हैं यहां मैंने दो बड़े प्याज और एक शिम्ला मिर्च काट रखी है और थोड़ी सी हरी मिर्चे भी काट रखी है तो आईए अब हम इसका पैटर बनाते हैं सबसे पहले हम इसमे यह दही आट करेंगे और इसे थोड़ा सा मिक्स करने के बार नमक लाल मिर्च इन सब को रखली आप एक बार अच्छे से मिक्स कर लें यह बहुत ही जल्दी तेयार हो जाते हैं फ्रेंज आप अच्छों के इसे रिफिन में दे सकते हैं रात में तैयारी करके रख दें और सुबह फटा फट बना दें और खाने में बहुत टेस्टी हैं ब्रेकवास में बनाईे इन्हाएं डिनर में हम आइएं काफी हलके होते हैं और थोड़ा थोड़ा अजिए पानी हैट करेंगे पानी थोड़ा थोड़ा एड़ करिए और डिजाइड कंसिस्टेंसी आपकी जब तयार हो जाए तो पानी रावना बंद कर दीजे और क्योंकि यह सूजी है तो थोड़ा सा फूलेगी भी थोड़ा राइस करेगा है कि जाधक नहीं रखना है सिरक सूजी फूले तक कर चिश्टा सब्सक्राइब करा क्ले énटे बुगा रखना है तो इसकी खिटाल बढ़ाने के लिए दो विम यह सकते हैं पर क्योंकि हम इंस्टें बणा रहे है hai है तो इसलिए हम इते बस पंदर मिईट के लिए रखेंगे और इस तरह से आपको इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए और इसे मिक्स करने के बाद इसे अब हम 15 मिनिट के लिए रेस्ट करने देंगे और उसके बार इसके उत्वम तेयार करेंगे अब हम इसमें यह थोड़ा था जो हमारा एक पाउच इनू है यह हम एड करेंगे और इसे मिक्स करने के लिए अगर आप 2-3 हंटे के लिए रख रहे हैं आपको तुरंट नहीं बनाना है तो आप चाहें तो इनों को अवाइड भी कर सकते हैं तो आइए अब हम इसके उत्पम बना के दिखाते हैं यह मैंने तवे को गरम कर लिया है यह अच्छे से गरम हो चुका है और गरम होने के बाद हम इस पर हल निकासा ओल लगाएंगे इस है कि अपना ये बाटर जो हमने तयार किया है उसको डालेंगे यहां 2 टेबल स्पून जालें हो और असमें अब कितना मोटा चाहते आएं कितना पथला चाहते हैं मैं बहुत ज़्यादा मोटे ली मिनाती हूँ मैं इतना रखती हूँ लगबग आधा सेंकिमीटर के आसपास इसकी मोटा ही रहती है इसे सिखते भी अच्छे हैं और क्रिस्प भी हो जाते है और मोटा पतला आप चाहें तो और ज़्यादा पतला कर सकते हैं या थोड़ा मोट तो थोड़ा इसको ठीक भी रख सकते हैं अब मैंने इसके ऊपर शिम्ला मिर्च और प्याज ये डाल दी है और ग्यास को मीडियम पर रखिए और अब हम इसके किनारे पर इस तरह से ऑईल स्प्रेक करेंगे हलका हलका तेल इसके किनारों पर डालिए और थोड़ा सा बीच म पर डालिए और ये रेखिए ये निकलना चुरू हो गया कोई दिकत नहीं होती है से बनाने में बहुत एजी है बनाना मैं कोशिश करती हूं जो भी रैसे पर दूप वह आपको ऐसी दूप जो आप एजी घर पर ट्राय कर सके और आपके डिश बरबाद ना हो ये रेखिए अच्छे से फ्लोट कर रहा है इस पर हलका सा फ्रेस करूंगी मैं ताकि ये जो वेजटेबल्स है मेरी वह इस पर अच्छे से स्टिक हो जैंड चेक करते हैं थोड़ा सा और कलर आने देते हैं और अब हमें से फ्लिप करेंगे अच्छे ना नाइस जोल्डन कलर आया इस पर और इसी तरह से हमें से प्रेस करते भी अलके हातों से लूशे साइड भी सेटिंग ये इसे साटी जो हमारी जो नीचे बाली परत है वह भी अच्छे ते इसवर्ड वेटबल आप पर एक निच्गर्ण शयरे में कलव जोए तो आप बंडने वेड़ेों से इंपला, तो गरेऊ विज्ञै ताि को निचे अधान बाद दाज र्रेज वेटा। और जो आपकी फेबरेट वेजिटेबल हों बच्चों को पसंद हो आप वो इसमें आड करिए यह देखिए मैंने वीडियो को बिल्कुल स्टॉप नहीं किया है सेखते टाइम और आप देख रहे होंगे इसे बनने में 2-3 मिनिट ही लगे होंगे और एक उत्पम हमारा तयार हो चुका है मैं आपको और पास से दिखाती हूँ आप कलर देखे यह पूरी तरह से सिख चुका है तो आएए अब हम इसे उतार लेते हैं और इसे सर्फ करते हैं दर्मा गरम उत्पम बनके बिल्कुल तयार है इंस्टेंट जैसा इसका नाम है और मैं आपको इक पर इसका टेक्श्चर भी दिखाऊंगी यह रेखे बहुत सॉफ्ट है बहुत डेलिकेट है और खाने में भी बहुत टेस्टी है यह रेखे स्पंजी काफी अच्छे बनते अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आ रहा हो और इसे आपको कोई हल्क मिल रही हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और इसी तरह आगे भी वीडियो की आपको अपडेट मिलती रहें तो उसके लिए आप बेल आइकन पर क्लिक करें तो थैंक यू फो वाचिंग और वी विल मीट अगें बेरी सूर